आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, आज की हमारी इस वीडियो में से बोला है कि the inverse of matrix A one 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 six seven eight six seven minus eight using adjoint method is. ठीक है, तो हमें इसका इन्वर्स निकालना है यूजिंग adjoint method. ठीक है, तो A inverse using adjoint method क्या होता है? एडजॉइंट ऑफ ए अपॉन में डिटर्मिनेंट ऑफ ए। ठीक है, तो सबसे पहले हम डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकाल लेते हैं, तो वो क्या होगा हमारा, that will be one into seven into eight. ठीक है, तो क्या हो जाएगा हमारा सेवन इंटू एट क्या होता है हमारा फिफ्टी सिक्स। ठीक है, और ये माइनस एट है तो ये क्या आ जाएगा minus fifty six minus seven into eight will be fifty six. ठीक है, यहाँ पे क्या आएगा माइनस का वन, अगेन यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा six into eight, six into minus eight will be minus का फोर्टी एट इंटू यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा six into eight that will be minus यहाँ पे क्या आएगा फोर्टी एट। फिर यहाँ पे आएगा प्लस का one, this will be six into seven, six into seven will be forty two minus forty two. तो यहाँ से अगर हम देखें तो फोर्टी टू माइनस फोर्टी टू ये वाली टर्म ज़ीरो हो जाएगी। This will be fifty six minus fifty six है। ठीक है, तो यहाँ पे minus fifty six into minus fifty six ये ऐड हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा हमारा माइनस हंड्रेड एंड ट्वेल्व। यहाँ पे क्या आएगा minus forty eight, minus forty eight है तो फोर्टी एट प्लस फोर्टी एट हो जाएगा यहाँ पे, तो ये क्या हो जाएगा माइनस का नाइन्टी सिक्स, माइनस इंटू माइनस ये क्या हो जाएगा प्लस का नाइन्टी सिक्स। तो हंड्रेड एंड ट्वेल्व में से नाइन्टी सिक्स माइनस कर देंगे, माइनस हंड्रेड एंड ट्वेल्व है प्लस नाइन्टी सिक्स है तो ये क्या आ जाएगा हमारा माइनस ऑफ सिक्सटीन। ठीक है, एडजॉइंट ऑफ ए निकालना है तो एडजॉइंट ऑफ ए क्या होता है कोफैक्टर मैट्रिक्स का ट्रांसपोज। तो हमें सबसे पहले कोफैक्टर मैट्रिक्स सी निकालनी होगी, तो सी निकाल लेंगे। यहाँ पे हमारा सबसे पहले क्या आएगा प्लस का sign, seven into minus eight that will be minus fifty six minus fifty six that will be minus hundred and twelve. ठीक है, यहाँ पे क्या आएगा माइनस का sign, this will be six into this will be six into minus eight minus six into eight that will be minus forty eight minus forty eight, ये क्या हो जाएगा हमारा माइनस नाइन्टी सिक्स और माइनस साइन है तो क्या हो जाएगा ये This is minus ninety six और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो ये क्या जाएगा? Six into seven that means this is forty two minus forty two तो ये क्या जाएगा हमारा? ज़ीरो आ जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे क्या आएगा? निगेटिव साइन इसके लिए करेंगे तो ये क्या जाएगा? One into minus eight that will be minus minus eight और ये क्या हो जाएगा? Minus seven into one that will be seven तो minus eight minus seven will be minus eight minus seven will be minus का फिफ्टीन ठीक है? तो ये क्या आ जाएगा हमारा? माइनस फिफ्टीन सिमिलरली यहाँ पे क्या आएगा हमारा? पॉजिटिव साइन आएगा। यहाँ पे क्या आएगा? इसके लिए करेंगे तो this will be one into minus eight that will be minus eight minus six तो minus eight minus six will be minus fourteen ठीक है? यहाँ पे क्या आएगा हमारा? माइनस फोर्टीन अगेन इसके लिए करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा? One into seven that will be seven into यहाँ पे क्या है? सिक्स इंटू वन तो ये क्या जाएगा? सिक्स तो seven minus six will be seven minus six will be one तो ये क्या जाएगा हमारा? माइनस का वन अगेन यहाँ पे अगर हम देखें थर्ड रो के लिए तो यहाँ पे क्या आएगा? पॉजिटिव साइन ठीक है, इसके लिए करेंगे तो ये क्या जाएगा? Eight minus seven that will be one यहाँ पे क्या आएगा हमारा? माइनस साइन यहाँ पे करेंगे this will be eight minus six that will be two यहाँ पे अगेन इसके लिए करेंगे this will be seven minus six seven minus six will be plus का साइन आएगा तो ये हो जाएगा वन ठीक है, ये हमारा क्या गया? कोफैक्टर मैट्रिक्स इसका ट्रांसपोज निकालेंगे क्योंकि हमें एडजॉइंट ए निकालना है। तो यहाँ से हमारा एडजॉइंट ए क्या हो जाएगा? कोफैक्टर मैट्रिक्स का ट्रांसपोज दैट मीन्स ये क्या आ जाएगा हमारा? Minus hundred and twelve this will be plus fifteen and ये वन this will be plus का नाइन्टी सिक्स ये क्या है हमारा? Minus fourteen and this will be minus two यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा? Zero this will be minus one and plus one तो यहाँ से ये क्या आ गया हमारा? एडजॉइंट ए ठीक है? This is our required solution option check करते हैं हमारा, किससे टैली कर रहे हैं। ऑप्शन से मिलाएँगे तो ये क्या है हमारा फ़र्स्ट ऑप्शन देखिए। फ़र्स्ट ऑप्शन हमसे क्या पूछा था? इनवर्स इनवर्स क्या होगा यहाँ से matrix A के लिए? तो यहाँ से matrix A का इनवर्स हो जाएगा। ए इनवर्स यहाँ से आएगा हमारा। ये क्या आया था हमारा? मॉड ऑफ़ ए आया था हमारा माइनस सिक्सटीन तो ये क्या आ जाएगा? माइनस वन अपॉन में सिक्सटीन इंटू एडजॉइंट ए क्या हमारा? Minus hundred and twelve fifteen one ninety six minus fourteen minus two and this will be zero minus one and one. Option से टैली करेंगे तो हमारा कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है? Option number three. Option number three is the right answer. ठीक है, तो ये हमारा क्या आ गया? आंसर आ गया। ठीक है, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।